दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि इंडिया और Pakistan में से कौन ज़्यादा डेवलप कर रहा है तो आप डेफिनेटली इंडिया बोलेंगे। पर क्यों? तो आप बोलेंगे क्योंकि इंडिया Pakistan से हर फील्ड में आगे है। जीडीपी को देखिए, अगर 2022 की जीडीपी की बात की जाए तो जो Pakistan की जीडीपी रही थी वो थी अप्रॉक्स 376.49 बिलियन यूएस डॉलर्स, पर वहीं जो इंडिया की जीडीपी रही थी वो थी 3.8 ट्रिलियन डॉलर्स। अगर हम लिटरेसी रेट की बात करें तो जो इंडिया का लिटरेसी रेट है वो है करीबन 74.04%, पर वहीं जो Pakistan का लिटरेसी रेट है वो है 58%। अगर हम पॉवर्टी रेट का एनालिसिस करते हैं तो जो इंडिया का पॉवर्टी रेट है वो है करीबन 12.4%, पर जो Pakistan का पॉवर्टी रेट है वो है 29.5%। पर दोस्तों, एक फील्ड ऐसा है जहाँ पे फ़िलहाल के लिए Pakistan इंडिया से आगे है, वो है नंबर ऑफ़ न्यूक्लियर वॉरहेड्स। जी हाँ दोस्तों, अगर हम इंटरनेट सोर्स को पढ़ें तो अभी फ़िलहाल के लिए Pakistan के पास करीबन 165 न्यूक्लियर वेपन्स हैं, पर इंडिया के पास अभी 156 न्यूक्लियर वेपन्स हैं। तो दोस्तों, क्वेश्चन ये अराइज होता है कि आखिर Pakistan के पास न्यूक्लियर बॉम्ब कैसे आया? कौन है वो पर्सन जिन्होंने Pakistan के लिए एटम बॉम्ब प्रिपेयर करके Pakistan की सिक्योरिटी को अनब्रेकेबल बना दिया? तो आइए इस वीडियो में Pakistan फादर न्यूक्लियर बॉम्ब के बारे में जानते हैं। दोस्तों, ए क्यू खान यानी अब्दुल कादिर खान को Pakistan में एक नेशनल हीरो की तरह समझा जाता है, क्योंकि वो ए क्यू खान ही थे जिन्होंने अपनी कंट्री यानी कि Pakistan को पूरे वर्ल्ड में फर्स्ट इस्लामिक Nuclear Power बना दिया था। दोस्तों, ए क्यू खान 1936 में अनडिवाइडेड इंडिया के भोपाल में पैदा हुए थे, पर जब 1947 में इंडिया का पार्टीशन होता है और एक नई कंट्री Pakistan का फॉर्मेशन होता है तो फिर 1952 में वो अपनी पूरी फैमिली के साथ Pakistan चले जाते हैं। फिर 1961 में अपनी हायर स्टडीज़ को कंटिन्यू करने के लिए वो यूरोप की तरफ रवाना होते हैं, पहले वेस्ट बर्लिन और फिर टेक्निकल यूनिवर्सिटी डेल्फ हॉलैंड में वो अपनी हायर स्टडीज़ कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों, वहीं फिर 1967 में उन्हें मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग में डिग्री भी मिलती है। अपनी स्टडीज़ कंप्लीट करने के बाद खान यूरेनको में बतौर सब कॉन्ट्रैक्टर की जॉब करने लग जाते हैं। दोस्तों, यूरेनको एक ब्रिटिश, जर्मन और डच कंपनीज का कंसोर्टियम है जिसकी शुरुआत हुई थी ईयर 1971 में, और जहां पर यूरेनियम पर रिसर्च, डेवलपमेंट और यूरेनियम के इनरिचमेंट पर काम किया जाता है सेंट्रीफ्यूजेस की हेल्प से, ताकि क्लीन न्यूक्लियर एनर्जी को प्रोड्यूस किया जा सके। दोस्तों, इस वर्ड में आपको कन्फ्यूजन हो रहा होगा। तो यूरेनियम इनरिचमेंट एक ऐसा प्रोसेस होता है जो यूज़ किया जाता है क्लीन और इफेक्टिव न्यूक्लियर फ्यूल को प्रोड्यूस करने के लिए, और ये काम किया जाता है यूरेनियम जो कि माइन से एक्सट्रैक्ट किया जाता है उसमें उसी के ही आइसोटोप यूरेनियम 235 का परसेंटेज इंक्रीज़ करके, और इस प्रोसेस में यूरेनियम को गैसियस फॉर्म में यूज़ किया जाता है। पर दोस्तों, वहीं अगर 90% से ज़्यादा यूरेनियम का इनरिचमेंट किया जाए तो फिर यही यूरेनियम न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के लिए भी यूज़ किया जा सकता है।
दोस्तों, इसी बीच 18 मई 1974 को इंडिया अपना पहला न्यूक्लियर टेस्ट परफॉर्म करता है श्रीमती इंदिरा गांधी जी के लीडरशिप में। और इस न्यूक्लियर टेस्ट का नाम रखा गया था स्माइलिंग बुद्धा। तो जैसे ही इंडिया के न्यूक्लियर टेस्ट की खबर ए क्यू खान के कानों में पड़ती है तो वो सीधे उस समय के Pakistan के प्राइम मिनिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक लेटर लिखते हैं। और उस लेटर में वो अपनी हेल्प ऑफ़र करते हैं Pakistan के लिए एटम बॉम्ब फॉर्मेशन के लिए। और साथ ही साथ वो ये भी एडवाइस देते हैं कि Pakistan में जो प्लूटोनियम का यूज़ हो रहा है एटम बॉम्ब फॉर्मेशन के लिए उसको चेंज किया जाए और प्लूटोनियम के बदले यूरेनियम का यूज़ किया जाए न्यूक्लियर बॉम्ब के फॉर्मेशन के लिए। दोस्तों, फिर ए क्यू खान कुछ टाइम के लिए यूरेनको में ही काम करते हुए वहाँ पे बहुत सारे एडवांस सेंट्रीफ्यूज सिस्टम के डिज़ाइनिंग्स और ड्राइंग्स को कॉपी कर लेते हैं और साथ ही साथ उन सारे यूरोपियन सप्लायर्स की भी लिस्ट बना लेते हैं जहाँ से वो पार्ट्स यूज़ कर सकें जब वो अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे। और फिर 1975 में उन सारे कॉपी किए हुए डिज़ाइंस को लेकर वो Pakistan भाग जाते हैं। और Pakistan लौटने के कुछ ही टाइम बाद वो मुनीर अहमद खान के under Pakistan atomic energy commission PAEC से जुड़ जाते हैं। दोस्तों PAEC उस समय प्लूटोनियम का यूज़ करके न्यूक्लियर बॉम्ब का फॉर्मेशन करना चाहती थी, पर PAEC के साथ कुछ डिसएग्रीमेंट्स होने के चलते खान PAEC को छोड़ देते हैं और अपनी खुद की लेबोरेटरी का फाउंडेशन करते हैं खान रिसर्च लेबोरेटरी के नाम से और फिर अपने यूरेनियम प्रोडक्शन प्रोग्राम से जुड़ जाते हैं। दोस्तों, क्या कभी ऐसा हो सकता है कि Pakistan कोई काम करने जाए और चाइना उसकी हेल्प ना करे? नहीं ना। तो इस बार भी चाइना Pakistan को उन सारे न्यूक्लियर वेपन्स के ब्लूप्रिंट्स देता है जिसकी सक्सेसफुल टेस्टिंग वो 1966 के टाइम से ही कर चुका था। साथ ही साथ बीजिंग Pakistan को बॉम्ब डिज़ाइंस, डायग्नोस्टिक इंस्ट्रूमेंट्स और मिसाइल टेक्नोलॉजी भी देता है ताकि Pakistan का न्यूक्लियर प्रोग्राम सक्सेसफुल हो सके। दोस्तों, चाइनीज़ हेल्प की इसी वजह से ही Pakistan फाइनली 1982 तक वेपन ग्रेड यूरेनियम बनाने में सक्सेसफुल हो जाता है। और फिर 28 मई 1998 वो दिन था जब पूरा Pakistan ये सोचकर खुशियाँ मनाने जा रहा था कि उसने इंडिया के साथ बराबरी कर ली, क्योंकि ये वो दिन था जब Pakistan सक्सेसफुल एक न्यूक्लियर टेस्ट परफॉर्म करता है और इस न्यूक्लियर टेस्ट का नाम था चगाई वन, क्योंकि इस टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है बलूचिस्तान प्रोविंस के चगाई डिस्ट्रिक्ट में। तो दोस्तों, ये था फादर ऑफ जो न्यूक्लियर बॉम्ब है Pakistan में ए क्यू खान के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। आई होप आपका वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। Thank you for watching.